अंगूर की सीज़न चल रही है, मार्केट में जहाँ नज़र करो सस्ते दामों में अच्छे से अच्छी क्वालिटी वाले अंगूर मिल रहे हैं।
Hello friends, FOODIEWEB cook and travel में आप सभी का स्वागत है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन है उस पर क्लिक करना और ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना।
तो FOODIEWEB के किचन में आज हम बनाएंगे angoor ki mithi chutney। तीन से चार बार इसे अच्छे से वॉश करने के बाद ही हम इसे यूज़ करेंगे और इसका बनाएंगे जूस। नॉर्मली किसी स्पेशल डिश में हम यूज़ करते हैं इमली की chutney, लेकिन ज़्यादातर इमली की chutney खाने से ना जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है, अगर स्पेशली घर में कोई बुज़ुर्ग हो उनको। इस जूस को हम छान लेंगे ताकि जो मोटा मोटा इसमें पार्ट हो अलग हो जाए। एक बड़ा चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर हम इसमें मिलाएंगे और इसे जूस के साथ में अच्छी तरह से मिलाएंगे ताकि ये लम्प फ्री हो जाए। और इसे इस तरह से चलाने से थोड़ा सा झाग आ जाएगा ऊपर, जो नॉर्मल है। आधा किलो ये अंगूर था जिसमें मैं मिला रही हूँ आधा किलो गुड़। गुड़ की हमें बनानी है चाशनी, तो इस गुड़ में हम मिलाएंगे एक कप पानी, यानी कि ये है लगभग 300 सौ एम एल। मध्यम आंच पर हम इसे उबलने देंगे जब तक ये गुड़ पूरा का पूरा पिघल नहीं जाता। पूरी तरह ये जो गुड़ है पिघल जाए उसके बाद में भी हम इसे लगभग पाँच मिनट तक उबलने देंगे ताकि ये जो मिश्रण है थोड़ा सा गाढ़ा बन जाए। और इसे फिर बाद में हम छान लेंगे क्योंकि इसमें थोड़ी सी मिट्टी या कुछ इम्प्योरिटीज़ वगैरह रहती है गुड़ में, तो इसे हम छान लेंगे अच्छी तरह से। और फिर से हमें इसे पैन में डालना है और फिर से इस गुड़ के पानी को यानी कि चाशनी को हम एक उबाल आने देंगे। जब इसे फिर से एक उबाल आ जाए तो तुरंत ही हम इसमें मिलाएंगे अंगूर का जूस जिसमें हमने कॉर्नफ्लावर ऐड किया था। और इसे हमें थोड़ा सा चलाकर ही इसमें मिलाना है क्योंकि जो कॉर्नफ्लावर है वो नीचे बॉटम में सेटल हो जाता है। इसमें करची चलाते रहेंगे। अगले दो से पाँच मिनट तक हमें इसे उबलने देना है और पकाना है। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे कुछ चटपटे से मसाले। सबसे पहले इसमें डलेगा एक टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, एक टीस्पून हम इसमें मिलाएंगे आमचूर पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाला, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर मैं इसमें मिला रही हूँ। मसाले हम इसमें मिलाते जाएंगे और चलाते जाएंगे गाइस। ये मैंने मिला दिया आधा टीस्पून नमक। और स्पाइसी वाले फ्लेवर के लिए हम इसमें मिलाएंगे आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। एक से दो मिनट हम इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि कुछ लम्प्स हो तो निकल जाए। खट्टी मीठी angoor ki chutney बिल्कुल रेडी है, जिसे हम इमली की chutney के बदले में रिप्लेस कर सकते हैं। सस्ते और अच्छी क्वालिटी के अंगूर मिलते हैं। सीज़न जब हो तब हम ये chutney स्टोर करके रख सकते हैं, जब ज़रूरत पड़े तब हम यूज़ कर सकते हैं।
कोई स्पेशल डिश के साथ में अगर हम इमली की चटनी हमारे बड़े बुज़ुर्गों को सर्व करते हैं तो वो खा तो लेंगे, लेकिन बाद में उन्हें जोड़ों का जो दर्द है वो बढ़ जाता है। तो वो सब अवॉइड करने के लिए हम अंगूर की इस तरह से मीठी चटनी बनाकर स्टोर कर सकते हैं। और गाइस, हरा धनिया भी इन दिनों मार्केट में सस्ता, साफ़ और अच्छा मिलता है, तो हरा धनिया की चटनी भी हम इस तरह से बनाकर फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। जब ज़रूरत पड़े तो फ्रीज़र से आधे घंटे पहले निकाल कर हम यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज़, ये वाली recipe video अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना। जल्द ही फिर मिलेंगे। Thanks for watching.